नमश्कार दोस्तों रोजा में राश्वी फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले शाथी बेल आइकन को प्रेश कर दे तो आई दोस्तों आपकी राश्रे से जुड़ी सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंश चुके और आप ने देकर अपने जीवन के उत्तम शुकों का लाब ले शुकें तो आई दोस्तों से के शाथ आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 नॉमबर 2021 के आपके राश्वी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी यश में बर्टिदे हैं या फिर इनिवर्शरी हैं आप शभी को मारे तरब शे देर शारी शुक कमनाएं तो आई दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं यश में गराओं के सिद्धे के इस योग बनेंगे और इन्हें शबी का शुराब की राश्वी पर क्या होगा कि इनके इन चीजहों को लेकर यश में आपको साउधन नहोगा और आगर कौन कौन शे कारी आपके लिए बाग शले होंगे दोसों यश में आपका लब लाइप, स्वास्त करियर और धन के सिद्धे के शिरेंगी साथे दोसों वीडियो के मद में आप शबी के लिए बहुत अच्छे बिजार दे गए हैं जुने आप जरूर देखिएगा आपको काफी अचा लेगा तो आई दोसों बात करते हैं दोसों यश दिन मंगलवार का दिन होगा शुकल पाज की पंजमिती थी रहेगी और दोसों यश दिन पूर शड़ा नाम का नच्छत रहेगा दोसों यश दिन योग की बात करिए तो धिरती नामाग शुबयोग तो दोसों यश देगा दोपर की दो बचकर पच्पन मिट चले कर शाम के चार बचकर अठारे मिट तब और दोसों चनर माई दिन धनु राशी को प्रांथ मगार राशी में शुन्चार करेंगे दोस्तों मंजिन उन्ही को मिलती है जिनके शपनों में जान होता है सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता होशले से उड़ान होती है दोस्तों जिने अकेले चलने का होशला होता है एक दिन उसके पीछे काफिले होते है दोस्तों यह सोच है कि पानी में तेरने वाले हमेशा डूपते हैं और किनारे पर खड़े रेने वाले नहीं मगर एशे लोग कभी तेरना भी नहीं सिख पाते हैं दोस्तों क्यों कहते हो कि कुछ बहतर नहीं होता सच तो यह है कि जिस आप चाहते हैं वेसा नहीं होता कोई तुम्हारा साथ नो देतो चुत्तों गम मत करो खुद से बड़ा दुनिया में कोई हमसबर नहीं होता दोस्तों जब तक तुम दोड़ने का शांस नहीं जुटाओगे तुम्हारे लिए परतिस परदा में जितना शदा अशंबावी बना रहेगा चुन्तियों को शिवकार करो क्योंकि इससे या तो शफलता मिलेगी या फिर सिक्षा दोस्तों धार के विप्रित जा कर देखिए जिंदगी को अजमा कर देखिए अंधिये खुद मुड लेगी रास्ता एक दिपक को जला कर तो देखिए दोस्तों मुश्किल से भाग जाना अशान होता है पर हर पहलू जिंदगी का इंतिहान होता है डरने वालों को मिलता नहीं कुछ जिंदगी में लडने वालों को कदमों में सारा जहान होता है तो चली इससे की साथ बात करते हैं आज की राश्यफल की देनी राशिफल, दोस्तों येश में कई परकार की गतिदियों में वैस्ता रहेगी, शाति समाजिक दाइरा भी आपका बढ़ेगा, आपको बता दें कि आप किसी विसेज परिजन को हसल करने में भी शक्षम रहेंगे, आपको बता दें, लोग आपकी योगता की येश में का शिला परवाई आपको लक्ष से बटका शकता है, तो दोस्तों येश में इन बातों पर आप गौर करें, दोस्तों मन को शमित रखें, तथा नकार्तमक परविरती के लोगों से दूरी बना कर रखें, तो आपके लिए उतना ही बैतर होगा, दोस्तों ये जो आपके लिए बहुत ही महत्पुन शमय होगा, कोई निरले लेने में दिक्कात तो आएगी, किसी वरिष्ट व्यक्ति की शला और शले उनमें शुदार आएगा, और इसको प्रांद दोस्तों ये शमय, आपके लिए जो समय होंगे, आपको बता दें, कि दोस्तों यात्रा से समय निरले मे थोड़ा बदलाव आशकता है, यातरा करते शमय, महत्पुन दस्तेवेज और पेशे को समाल कर रखने की आवशकता होंगी, आपको बता दें, कि आपके लपरवाय के वज़ेशे ये शमय नुक्षान होने की अशंका भी बन रही है, तो दोस्तों खाश कर आपको बता दें ये शमय आपको इन से सावधन रहने की आवशकता होंगी, इसलिए दोस्तों सतरक्ता जरूर रखे, परिवार के शाथ वक्त बिताने के लिए आपको अपने जिवन शेली में जो है थोड़ा सा बदलाव लाने की भी आवशकता होंगी, और इसको प्राहत दोस्तों ये शमय आपके लिए शमय होंगे, दोस्तों आपको बता दें कि पारवरी को कोई विश्यस कारिश शमपन होगा, आपको बता दें घर में नमीन वस्तु के खरदारी भी समभ हो सकती है, किसी मित्र के दुख दर्द में या फिर उनके तकलीप में उनकी शाता करना आपको ये शमय आ परकार की शमस्या उत्पन हो शकती है, फिजल खर्ची पर ये आपको नियंतर रखना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो समय है आपके लिए अकास मक्ती कुछ खर्ची आपके शामने आएंगे, योजना को जो है किरनुद करने में कुछ परिशानी भी ये शमय आशकती है, और इसको फ्रांदोस्तों ये शमय, आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों काम चाहे जो भी हो, उनकी गती आगे बढ़ते रहेंगे और पस्तिती को आप अपने पक्ष में कर भी पाएंगे, आपको बता दें कि पेसे से रमें तकलिफें कम भी होगी, क् आप अपने कारियों में बहुत अधिक तरीके से ध्यान को केंदरित भी कर पाएंगे, परिवार की व्यक्ति के दोरा आपेचित लाव मिल बाना एशमय के लिए बहुत ही कठिन हो शकता है, फिर भी दोस्तों व्यक्ति के प्रती मन में बढ़ते हुए रोज को खुद पर हा होंगे, दोस्तों आपको बता दें कि विद्यार्थी तथा युवा वर्ग सिक्षा समंदी कोई दूधा दूर होने से आपको रहत मैसुल होगी, तथा अपने फेचले स्वेंग लेने की हिम्मद भी बढ़ेगी, आपको बता दें कि घर के बड़े श्रद्रस्यों का श्रय करें, गलत जगप पुझी निवेश भी हो सकती है, इस बात का श्रय में आपको ध्यान रखना चाहिए, इसको प्रांदोस्तों यह श्मय, आपके लिए जिस समयोंगे, दोस्तों आपको बदा दें कि बेवज़ा खर्चा होने की अशंकातू बन रही है, इसलिए कोई भी ख दर्कता चाहिए, निर ले ले यह श्मय, आपके लिए बहुत ही महत्पुन होंगे, और इसको प्रांदोस्तों यह श्मय, आपके लिए समयोंगे, आपको बता दें कि दोस्तों काफी दिन से चल रही वैस्ता के कारण, आप जो है यह श्मय आराम करने के मूड में भी रह श आत्मिश्वास भी आपके लिए दिक्कत उत्पन कर सकती है इसलिए यश्मे सांत अची तरीके से पस्तिती का मनन करें आपको बता दें उसके बाद ही कोई कदम उठाएं घर के बड़े भुजरों की किसी भी बात की जो है अवहलना ना करें क्योंकि यह आपके लिए पूरा दिन पूरा जो समय होगा आपके लिए इनसे समदित नहीं जना विगड़ सकती है तो दोस्तों जरू इन पर ध्यान दें और अपने मांसक तुनाव को दूर करने की यश्मे प्रयाश करें आप इनमें मेडिटेशन में भी ध्यान दे सकते हैं इनसे आपको कापी आत प्रिष्टी से समय बहुत ही अच्छा रहेगा अगर विवास्ता में कुछ परिवड़तर शमदियोजनाय चल रही है तो दोस्तों उन पर अपना ध्यान के दें जल्द ही उचित पर शामने आएंगे प्रंतु यह जो समय है आपके लिए धन के लेंदे शमदियों कोई भी क शमदिक कार में कोई भी डिल पर शमदियोश्तों में और समय हो सकती है औरपिस में बहुत सद्वाइ उचा अधिकारी से कहा सुने भी हो सकती है इस बात पर गौर करें यश्र में धहरी और श्यम का दामन आपको थामी रखना है इस बात पर ध्यान दें और इसको प्राम दोस्तों यश्र में आपके केरेर के लिए जो समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि वह शाय में अस्थान परवरतन की संभावना भी बन रही है आर निश्टा से ने करेंगे तो फिर आपकी ब्रदनोंते में तो इस बात कर गौर करें इसको प्रांद तो याश्रमे गरें गर्डर्मे जीवन के लिज़िवन एपको बता दें कि घर परिवार का वातारों श्राची तथा वैस्तित बना रहेगा आपसी समझों में भी मदूर्ता और उचित तालमिल बना रहेगा इसके साथ दोस्ते योई आपके लिए से महोंगे आपको बता दे कि दोस्टों वैस्ता के साथ-साथ विवायत समंदों तथा घर परिवार के रिए शमय और निकाले इससे आपसी समाजिस तथा प्यार बना रहेगा वैर्थ के प्रेम समंदों में अपना शमय यश्ट में नश्ट ना करें इसको प्राहन दोस्टों ये शमय आपकी लव लाइब के लिए आपको बता दे बिवायत जिवन को मदूर बनाई रखने के लिए आपको प्रयाश करने होगी क्योंकि दोस्टों आपका गुशा ये प्रेम समंदों में तरकराद उतपन कर सकता है इस बार पर गोर करें इसको प्राहन दोस्टों ये शमय आपकी स्वास यानि सहत को लेकर बात करें तो दोस्टों ये शमय शाडिक्द और मानशिक आराम भी आपको करना जरूरी है इसमे कुछ शमय स्वेंग के लिए भी निकाले और मरोजन आदी में शमय को उधित करें दोस्टों ये आपके श्वास के लिए शमय में बहतर होंगे इसके साथ ही कुछ नकारत्मक विचार भी आपके उपर हाऊई होंगे जिनका अश्र आपकी कारश्मता पर भी पढ़ेगा मेट्रेशन तथा योगा भी आपको अपने दिंचरिया में शामिल करना चाहिए दोस्टों ये भी आपके स्वास के लिए शमय में बहतर शावित होंगे और इसको प्राहत दोस्टों ये शमय जो है कबजियत और गयस की समस्या भी आपको परिशान कर सकती है शात्मिक चीजों का शेवन करें तथा खान पान को ये शमय आप वैस्तित रखने का प्रियाश करें इसको प्राहत दोस्टों ये शमय आपके हेल्थ क्रिजूस में होंगे आपको बता दे गर आप शाद होने कर रखेंगे तो स्वास आपका अंत में ठीक रहेगा डाइबटीज लोग लापरवाहिना बरते बस इसको प्राहत दोस्टों ये शमय आपका भागी शाली रंग रहेगा पीला और भागी शाली अंक रहेगा एग